हेलो वाट्स आप गैस मैं नेम इस विनोद बादु थापा एंड टोड़े इन इस वीडियो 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 सी वाट इस आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि आखिर ये आर्टिपिशियल इंटेलिजियंस क्या है और इसको क्यों इतना यूज किया जारे वर्ल्ड में ठीक है तो चलिए शुर करते हैं सबसे पहले किसमें आपको बता देता हूं बेसिकली जो आर्टिपिशियल इंटेलिजियंस जो ये टर्म होता है ना ये कंप्यूटर साइंस एंड टेक्नोलोजी से रिलेटेड है ठीक है एक सिंपल सा जल्दी से इसका अगर मैं आपको एक इंडिविजुली अगर मैं आपको एक्स्प्लेन करूँ न तो साथ आपको और बैतर तरीके से समझाए विसिकली ये वर्ट्स क्या है ठीक है तो देखिए आर्टिपिशियल मतलब मैं अगर आपको सिंपल बोलू जो नॉन नैचुरल बोल सकते मतलब ऐसे चीज़े जिसको सोचने की समताव सोचने की सक्तियों तो इंसानों के दौर आप बनाये गया कोई ऐसा चीज जिसमें सोचने की काबिलियत हो वो अगर हमें हासिल होता है उसको हम आर्टिपिशियल इंटेलिजन्स कहते हैं ठीक है गैस मैं आपको और इजी तरीके से अगर इसको एक्स्प्ल रहा है अगर किसी को टar करा थो वह उसी समय उसपे रियाक्ट करेंगा रो यह बताएगा कि हाहां इजो वो देख रहा हो सही है गलत है जो सुन रहा है वो कैसे दिरे सुन रहा है त Aid carkinнее P तब आगे क्या रियक्ट करना है, उसको किसे के से बिएब करना है, स्यम वही काबिलियत, वही एबिलिटी, वही इंटेलिजन्स अगर हम किसी रोबर्ट्स में डाल दे, या robots में हम अगर वो intelligence को develop कर सके कि robots अपने आप देखके समझ के सुन के या touch करके मैसूस कर सके वो fill करे कि आगे क्या करना है उसको हम intelligence स्वारी artificial intelligence कहेंगे ठीक है ठीक है मैं आपको और आसन तरीके से अगर मैं बताओ अगर आपका कोई सिस्टम है अगर आपके पास कोई सिस्टम है ठीक है अगर आप वो सिस्टम में कुछ इस तरीके से कुछ प्रोग्रामिंग सेट करते हो कि जो काम human कर रहा है जो काम इंसान कर रहा वही काम अगर और रोबर्ट कर दे तो से हम आपको सिंपल इक्जांपल है चैस आप मुझे स्टार्टिंग में इतना जब हाइफाई कांटर स्टाइक लब सियर्स अब गेम ने था हम वोस्टली चैस केरते थे कंपूटर में और कंपूटर में अगर आप अकेले बैठे हो तो आपने नोटिस के होगा कि एक प्लियर तो आप खुद हो गए दूसरा आप कंपूटर को चूज करते हैं कभी आप आप अपनी तरफ से तो आपके हाउत में माऊस रहता है या लैपटर में टच पैड रहता है वहार से आपने चुज किया कि मुझे हात्ति गोड़ा एक दोसर दोदो चलना है लेकिन जब आप अपना चलते उसके बाद कंपूटर जो automatic turn चल रहा है वो कैसे चल रहा है computer का कोई आके उसको हुकम तो नहीं दे रहा ना भाई तो यह चल तो उसके अंदर already program set किया गया है कि अगर user यह चाल चल रहा तो तुम यह चाल चल तो वो कैसे मुंकिम हुआ हुआ artificial intelligence ठीक है यह तो गया AI and I hope आपको समझा होगा तो आप हम देख लेते basically types of AI ठीक है यह मैं basically university के थुरू बोल रहा हूं तो उसमें three types of AI होता देखे एक होता weak AI दूसरा होता strong AI and third one is singularity AI singularity AI artificial intelligence है वो short form AI ठीक है तो यह weak AI क्या होता है जिसको हम narrow AI भी बोल सकते ठीक है narrow AI भी बोल सकते तो weak AI मतलब एक ऐसा AI है मतलब एक ऐसा artificial intelligence है जिसको सिप create किया गया for a specific device जैसे मैंने अभी आपको बता है chess chess में जो AI यूज किया गया मतलब chess जब वो game बनाया गया तब उसमें जब AI को create किया ना उसमें तो वो बस इतना ही किया कि अगर user क्या game plan कर रहा है उसके game plan को again के जो plan है उसको समझो उसके साब से move चलो ठीक वही अगर chess का AI को अगर आप कोई online e-commerce site है जहां पर आप swapping कर सकते वह महां पर कि अगर आप कुछ सूज मेक अप या कुछ अगर आप select करते तो by default नीचे recommend में उसी के related आसपास जो price range वो सब आ जाता है तो वो जो recommendation आ रहा है वो भी AI है तो वहीं पर वो जो recommendation वाला जो AI बनाया है online shopping site में ठीक है वो AI अलग है और जो chess में खेलते सामें जो AI बनाय है वो अलग है तो उस type की AI जो specific device के लिए बनाया गया उसको हम weak AI बोलते है ठीक है then what is strong AI guys मैं बता जेता है weak AI अभी हम implement कर रहे है वो चली रहा है लेकिन strong AI क्या होता है अगर इंसान जो सोच रहा है समझ रहा है मतलब इंसान जो काम कर रहा है जो सोच रहा है समझ रहा है मतलब उस पर हम बना सके उतना लेवल तक उसका AI क्रेट कर सके ना तो उसको हम strong AI बोलेंगे समझ रहो basically यह समझो कि human का जितना सोचने का एक लेवल है उतना ही लेवल अगर robot का हो जाए तो वह strong AI कहला तो मैं बता देता हूं strong AI अभी तक है नहीं अपने पास समझ रहो तो य जहां पर फ्यूचर में चाले जाते है जहां पर रोबर्ट सब काम कर रहे हो तो में भी वह से के कारण नो 2050 movie बना हम बोलने सकते बटे एक्चल में फैक्ट है वह 2050 तक आ जाएगा ऐसा बोला गया जहां पर रोबर्ट और इंसान दोनों की सोचनी की लेवल एक रहेगी तो बिल्गेट्स ने अपना क्या बोलते माइक्रोसॉप्ट तो वह जब स्टार्टिंग में आपनी जो ओस देखा है और अब भी की जब ओस देख रहे हो यूज डिफ्रेंस है उसमें मंदब वहां की जो क्वालिटी अगर आप बोलो तू पिक्सल्स जो बोली जो वक हो रहा ह है जो क्वालिटी बोलो स्पीड वह क्यासे इंक्रीज होते जा रहा है पर जो यूज युज भुलता आप बना रहे हो ठीक है उसको और इंप्रूब हम करते जाए किस तरीके से कर सकते वह सिंग्रीटी यह बताते मतलब दो यह मिलके तीसरा और बैतर तीन मिलके चौता और वैतर उसी तरीके से अब मैंने बाता है ना strong AI में क्या होता है कि एक ऐसा AI हमने create किया robots को हमने एक ऐसा AI दिया उसके अंदर एक ऐसा intelligence डेबलोग किया जो इंसान के बराबर सो सकती है वहीं अगर उस singularity AI में मिल जाए तो singularity AI क्या बोलती है दो से मिलके तिन, तिन से वरके चार मदर जो अच्छा अच्छा उन से मिलके और अच्छा बनाना तो एक बार अगर robots के दिमाग का लेवल इंसान जितना हो जये और वैसे बहुत सारे robots बन जाए तो वो रोबर्ट्स अपने आप में मिलके और ऐसा AI बनाएगी इतना और आगे आइडमन जाएगी कि इंसान के दिमाग से भी तेज हो जाएगी इसलिए Elon Musk हो गया, Bill Gates ने बोला है कि यह बहुत डेंजर हो सकता आप इतना आगे मत जाओ समझे इसलिए एक बार साइद आपने सुना भी होगा कि फेस्बूक में आटोमेटिक AI अब एक दूसर से बात करने लग गए तो इसलिए होता है, ठीक हम एक ऐसा Artificial Emotional Intelligence बनाएंगे जहां पर जो AI है जो दिमाग सोचनी की समता है जो रोबर्स में वो उनमें मतलब कैसे भावना आ जाए समझे हो अगर Emotional को हम क्या बोल सकते गाइस मतलब उनमें Emotion आजाए Emotion आएगा तो वो समझ सकती हां इंसान उन्हें मुझे बनाया है समझे तो उससे सबसे साथ वो इंसानों के साथ कुछ बूरा ना करे तो वो हम आजाते से सिमुलरिटी आई के अंदर एंड आई होब आपको समझ रहा होगा एंड लास्ट का इसा अब हम देखेंगे कि इसकी एप्लिकेशन क्या और मैं बता देता हूं यह कोई भी उनिवर्सेटी आप लेलो उसमें यह पूछते ही पूछते है कि मतलब AI का एप्लिकेशन कहां हम इसको कहां यूज कर सकते तो मैं बता देता हूं काई सबसे पहले होता गेम प्लेइंग यह पहला एप्लिकेशन आपको सिम्प्ली इतना लिखना अगर दो मार्क्स का मोचलिया आता है अरे आटिपिशल इंडेलिजिएंस वाट इस यह यह चार मार्क्स हो गये तो आपको पहला लिखना गेम प्लेइंग में अपको एग्जाम्पल दे ना है यह चेस प्लेइंग का यहां बेसे की यूजर क्या मूब करने वाला है या क्या मूठ किया तो उसको सोच के अगर जो आया अपना मूब चल रहा इसको लिए दूसरा होता इंटेलिजनस बन सकें इंटेलिजन की तरह सोच सकें ठीक है एंट थर्ड वान होता है planning में बता है नहीं तो planning basically क्या है खाइस किस तरिके से plan करके और बहतर चीज़े बनाना तो यह बैसे कि एस आपना बदा दूब की जैसे अगर आप मुबैल में क्या यह एक टाइप क्या आर्टिफिशल इंटेलिजन्स है ठीक है जहां पर वो वर्ट्वल एसिस्टेंट है हमारे तो यह सब आर्टिफिशल इंटेलिजन्स है गाइस पूरी दुनिया में बड़ी-बड़ी कंपनी लाइक गूगल माइक्रोसफ्ट यह फेश्बुक सब इस पर इंप्लिमेंट कर रहे अपना वक कर रहे तो आई होप आपको समझाओगा यह एए बेसिकली क्या होता है एंड कहां इसका यूजर क्यों इतना आगे एडवन्स बढ़ते जा रहा ठीक है तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद इसको लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और मेरे चैनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब कीजिएगा तिल एन गाइस तेंके सो मच टेक किया